आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आ, सबसे पहले तो CRIME AFFAIR जो हमारा चैनल है उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है। doordarshan को लेकर बड़ी कंट्रोवर्सी हो गई है। जवाहर सरकार जो कि इस समय एमपी है टीएमसी के, उन्होंने कहा कि ये तो भगवा रंग दे दिया गया है और ये तो इलेक्शन से पहले वोटर्स को इन्फ्लुएंस करने की बात है, ये अपना भगवा रंग खो दिया है। अभी जो प्रेजेंट गौरव द्विवेदी हैं प्रसार भारती के जो सीईओ हैं, उन्होंने कहा कि ममता, क्योंकि ममता बनर्जी ने भी काफ़ी कुछ बोला था, ये क्या किया हुआ है तुमने, किस तरीके से तुम वोटर को इन्फ्लुएंस कर रहे हो, ऐसी स्ट्रैटेजी होती है। तो गौरव द्विवेदी ने बोला कि दीदी हम सबको पता है कि आपको कितना ज़्यादा प्यार है इस रंग से, भारत माता की जय। साथ ही साथ यहाँ पे बीजेपी का कहना है कि भाई देखो ये तो इंदिरा गांधी ने ही ऐसा ये लोगो तो जो है, तो सबसे पहले तो इंदिरा गांधी ने ही सुझाया था कि ऐसा लोगो होना चाहिए, ये नीला लोगो था तो अभी सैफरन कर दिया है, ऑरेंज कर दिया है। तो हम बात करेंगे दोस्तों, सबसे पहले तो हम doordarshan को समझते हैं, ठीक है, और उसके बाद मैं कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिसमें आपको समझ में आ ही जाएगा कि कितना सरकार का इसमें कंट्रोल है। वैसे आपको बता दूं कि doordarshan जो है वो हमारा नेशनल ब्रॉडकास्टर है। 68% यहाँ पे सरकार का कंट्रीब्यूशन है, जो पैसा है वो सरकार लगाती है। 2000 करोड़ के करीब सालाना खर्चा है doordarshan का, और forty two, thirty two percent जो है वो रेवेन्यू से आता है इनके, ठीक है। तो rise and fall of doordarshan हम देखते हैं। doordarshan को सेटअप किया गया था 1959 में, हालांकि 1928 से इसकी बात चल रही थी। पहले जो है आपको जो खबरें मिलती थी वो किससे मिलती थी? प्रिंट मीडिया से मिलती थी, ठीक है ना, प्रिंट मीडिया। अब प्रिंट मीडिया से आपको you know आज जैसे सोशल मीडिया है, ठीक है, तो प्रिंट मीडिया से आपको जो है वो खबरें मिलती थी, जैसे अखबार हो गए, मैगजीन्स हो गई, ठीक है, आर्टिकल्स हो गए, पैम्फलेट्स हो गए, इन सबसे आपको खबरें मिलती थी कि आखिरकार देश दुनिया में चल क्या रहा है। फिर आया रेडियो, रेडियो से भी बड़ा इंपॉर्टेंट ऑल इंडिया रेडियो बना। रेडियो पे सारी जो चीज़ें हैं वो प्रसारित होती थी, मैच जो है वो रेडियो पे आते थे, ठीक है ना। हॉकी बड़ा फेमस था उस समय। अभी मैंने मैदान मूवी देखी, बहुत ही शानदार, सही सैयद अब्दुल रहीम पे ज़रूर, बहुत ही ज़बरदस्त मूवी। तो वो जो पूरी कमेंट्री थी ना, वो एक भी मैच जो है वो टीवी पे नहीं आता, वो सब कमेंट्री ऐसे ही रेडियो पे ही सुनते थे, ठीक है ना। आकाशवाणी जिसको बोला जाता था, वो भी सरकार का ही था, सरकारी कंट्रोल था। अब 1959 में एक्सपेरिमेंट के तौर, तौर पे लॉन्च किया गया doordarshan को, ठीक है। हालांकि इसका नाम बाद में बदला doordarshan, ठीक है, थोड़ा सा एक देसी तड़का देने के लिए, एक लोगों से कनेक्ट करने के लिए doordarshan नाम दिया गया, ठीक है। वैसे तो टेलीविजन इंडिया था, तो टीवी इंडिया को लॉन्च किया गया, लेकिन 1965 में, 1965 में doordarshan को ऑफिशियली लॉन्च कर दिया गया, जब लोगों का बहुत प्यार मिला। भाई जाहिर सी बात है ना, लोगों का प्यार तो मिलना ही है। पांच मिनट का, पांच मिनट का उस समय प्रमिता गीतांजलि अय्यर हो गई, और एक और बहुत ज़बरदस्त एंकर थी, वो पाँच मिनट की न्यूज़ बुलेटिन लेके आती थी। तो अब जब आप न्यूज़ पे, न्यूज़ जो है वो आप पेपर में पढ़ते थे, रेडियो पे सुनते थे, अब आप देख रहे हो न्यूज़, तो ये तो भाई ज़बरदस्त, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब धीमे धीमे जो है doordarshan अपने जो अपने आप को एक्सपैंड करने लगा, ठीक है। तो मुंबई हो गया, दिल्ली हो गया, अमृतसर हो गया, और 1975 आते आते लगभग हर जगह doordarshan पहुंच गया था। और बहुत ज्यादा समय टीवी नहीं आया था, याद रखिए, इस समय टीवी धीमे धीमे आ रहा था। 1975 में इमरजेंसी लगती है। अब इमरजेंसी लगी, इंदिरा गांधी की जो स्पीच थी इंडिपेंडेंस डे की, वो जो है doordarshan पे टेलीकास्ट हुई। तो doordarshan धीमे धीमे लोगों के मन में जगह बनाता गया और लोगों ने बहुत ज्यादा पसंद किया, यानी कि अब doordarshan का धीमे धीमे राइज हो रहा है। अब यहां पे डीडी वन तो था ही, doordarshan ने बोला और एक्सपेंड करते हैं, डीडी टू लॉन्च कर दिया, जिसको मेट्रो बोला जाता था, डीडी मेट्रो। उसके बाद doordarshan ने कुछ ऐसा किया कि फिर लोगों ने बोला भाई ये तो क्रांति है। उन्नीस सौ चौरासी में हम लोग डीडी वन पे सीरियल्स आने लगे। हालांकि इससे पहले आकाशवाणी, ऑल इंडिया रेडियो और doordarshan को सेपरेट कर दिया था, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ क्योंकि अब टीवी जो है वो घर घर में आने लगा था ब्लैक एंड व्हाइट। और आपको याद ही होगा कि पहले तो एक क्या टीवी होता था, पूरा, पूरा मोहल्ला आ जाता था देखने, तो वो एक ऐसा एटमॉस्फेयर होता था ना, मतलब ऐसा एटमॉस्फेयर आज देखने को मिलता ही नहीं कि इसीलिए आज लोग अकेले हैं। उस समय रामायण आती थी तो पूरा मोहल्ला जो है एक ही टीवी से देखता था, है ना। आ, वो पंक, पंकज धीर का आ, मैं इंटरव्यू देख रहा था, कपिल शर्मा शो में उन्होंने ये बोला था कि जब महाभारत आ रही थी तो एक वहां पे मुस्लिम मोहल्ला था, ठीक है, तो सब महाभारत बैठ के देखते थे, ठीक है। तो यहाँ पे यही युधिष्ठिर वाला सीन चल रहा था, तो जो अब्बा जान थे वो उठे और मतलब जो लड़के हैं वो बहुत तारीफ कर रहे थे, क्या बात है, बहुत बढ़िया यार, ऐसा होना चाहिए। तो बड़ी तो उन्होंने डांटा, कहता देखो वो क्या कर रहा, तुम अपने परिवार के लिए क्या करते हो। तो इस तरीके से एटमॉस्फेयर रहता था, एक सोशल बॉन्डिंग भी doordarshan जो है उसने क्रिएट करवा दी थी कि हम सब जुड़ गए थे, हम सुख दुख अपने बांट रहे हैं, खुश हो रहे हैं साथ में, एक अलग सा ही। और ये बहुत बढ़िया होता है जब इतने लोग मिलते हैं, बहुत मजा आती है, ठीक है ना। लेकिन आज वो हमको देखने को नहीं मिलता है। तो ऐसा सोशल मीडिया पे, सॉरी, doordarshan का कुछ ऐसा जो है वो खुमार चढ़ा उन्नीस सौ चौरासी में, और उसके बाद सीरियलों की लाइन लग गई। शाहरुख खान को शाहरुख खान doordarshan नहीं तो बनाया है, फौजी, सर्कस, हम लोग, ढेरों एक के बाद एक सीरियल्स जो है यहाँ पे, ठीक है, doordarshan ने लॉन्च किए बहुत सारे, मालगुडी डेज, तो अब तो मुझे एग्जैक्ट इस समय याद नहीं आ रहा, लेकिन you know झड़ी लगा दी। और बड़ी बात है कि सबके सब हिट, सबके सब हिट, क्योंकि और कुछ काम ही नहीं था, ठीक है, you know super hit सारे के सारे सीरियल्स की, वाह खूब रेवेन्यू आ रहा है, खूब पैसा आ रहा है, अच्छा है।
अब धीमे धीमे doordarshan और एक्सपैंड किया, लेकिन दोस्तों 1992 में पहली बार doordarshan ने अपने पहले कंपटीशन को देखा। इधर जी आ गया, जी टीवी ने भी अपना चैनल लॉन्च कर दिया। अब केबल टीवी आने वाला है। 1991 में डिजिटल मीडिया का यू अब दौर जो है वो शुरू हो गया है। तो 1991 में जो एलपीजी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन हुआ, उसमें फिर केबल टीवी भी आ गया, दुनिया भर के चैनल्स आ गए। अब doordarshan जो है उसको वो जो जी टीवी ने भी तगड़े अपने प्रोग्राम्स लॉन्च किए, तो फिर यहाँ पे doordarshan ने चंद्रकांता, अलिफ लैला, ये नए नए प्रोग्राम चलाए। लेकिन जी टीवी, स्टार प्लस, सोनी, इन सब चैनल्स ये जब लॉन्च हुए ना, तो doordarshan जी का भाई भयानक जी हॉरर शो, उसके तो म्यूजिक ही आज भी अगर आप सुनो तो आपके रूह कांप जाए। तो धीमे धीमे doordarshan का फॉल होना शुरू होता है। लेकिन एक ऐसा शो जिसने doordarshan और हमारे बचपन को बदल दिया, पूरे भारत को बदल के रख दिया, वो है 1997 में जब शक्तिमान आया। शक्तिमान ने, शक्तिमान ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसी दौरान हाँ एक और चीज, 1987 में जब रामायण आया था, रामायण महाभारत भी आता था, तो भी doordarshan को इतना ज्यादा प्यार मिला था, इतना ज्यादा प्यार मिला था, मतलब आप ये समझिए कि सड़कें खाली हो जाती थी जब रामायण महाभारत आता था। और अभी शक्तिमान जब 1997 में आया तो स्कूल खाली हो जाते थे। अरे यार नहीं जाएंगे, सैटरडे को आता था भाई स्कूल ही नहीं जाना है, छुट्टी मारेंगे, शक्तिमान देखेंगे। तो शक्तिमान ने ऐसी की तैसी कर दी, ठीक है। मुकेश खन्ना एक इंटरव्यू में बताते थे कि एकदम से doordarshan अपना प्राइस बढ़ा लिए थे बहुत ज्यादा, ठीक है, जब हम पैसे देने चले तो बहुत प्राइस बढ़ा लिए थे, जिसकी वजह से हमने शक्तिमान को ही बंद कर दिया। हालांकि आर रहमान, जूनियर जी, इस तरीके के बहुत सारे प्रोग्राम जो है doordarshan पे आते थे। लेकिन दोस्तों ये दौर वो था जब एकता कपूर भी आ गई थी, कहानी घर घर की, भले ही वो सीरियल बड़ा था लेकिन हर कोई देखता था, क्योंकि सास भी कभी बहू थी, कसौटी जिंदगी की, ये सारे प्रोग्राम जो है 2003, 4, 5, 6 में चले। सब टीवी, स्टार प्लस का एक दौर आया जिसकी वजह से doordarshan और नीचे गया। अब यहां पे doordarshan का फॉल होना शुरू होता है 1992 से लेकर 2020 तक, और 2010 से लेकर 2020 तक तो ड्रास्टिक फॉल आया। तो बहुत दिक्कत आई doordarshan को, वो सस्टेन करने में नहीं वो सस्टेन कर पाया, अ, क्योंकि देखिए doordarshan उसी पुराने ढर्रे पे चल रहा था, है ना। वो ना ही क्रिएटिव बन रहा था, ना ही वो इनोवेटिव था। तो लोग क्यों ही देखेंगे यार, तो लोग देखेंगे नहीं। अब जब लोग नहीं देखेंगे तो एडवर्टीजमेंट नहीं मिलेंगे भाई, एडवर्टीजमेंट पे ही पूरा का पूरा रेवेन्यू चलता है। लेकिन यहाँ पे ना ही doordarshan को एडवर्टीजमेंट मिले, बड़ा मुश्किल हुआ। बट सरकार का तो सपोर्ट था ना, सरकारी चैनल है doordarshan, तो doordarshan का सस्टेनेबिलिटी जो है वो एक बड़े दायरे में आ गई। हालांकि एकता कपूर, संजय लीला भंसाली के साथ doordarshan ने टाई अप्स किए, लेकिन इसका कुछ खास फायदा नहीं हुआ। और 2010 से लेकर 2020 तक तो दोस्तों मतलब doordarshan के पास ना ही शो थे, वो उन्हीं शो को रेपिटेशन में दिखा रहा था। अब फिर उसके बाद डिजिटल मीडिया का जमाना आ गया, सोशल मीडिया का जमाना आ गया, यूट्यूब आ गया, ओटीटी आ गए, तो doordarshan 10 साल में बहुत तेजी से नीचे गिरा।
42% का doordarshan को इस समय रेवेन्यू लॉस है, लॉस में है doordarshan. लेकिन 2020 में कोविड आया और फिर से रामायण चल गया। इस बार जो व्यूइंग थी वो दुगनी हो गई, हर भारतीय ने रामायण को देखा और इतना तेजी से वो doordarshan में उछाल आया। बट दोस्तों ये टेम्परेरी उछाल था। जब कोविड खत्म हुआ, लॉकडाउन खत्म हुआ, तो उसके बाद doordarshan का वापस अभी भी वो उसी ढर्रे पे ही चल रहा है। तो ये राइज एंड फॉल, ये doordarshan की एक छोटी सी कहानी थी। अब मैं आपको बताता हूं कि फॉल क्यों आया। सबसे पहली बात तो ये है, अब जो यहां पे बात बोली जा रही है भगवे की, ये रंग की, तो यहां पे गवर्नमेंट कंट्रोल हमेशा से रहा है doordarshan पे। देखिए ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि जहां पे सरकार का कंट्रोल होता है वहां पे चीजें धीमी हो जाती हैं, ठीक है ना, वहां पे प्रॉब्लम्स होती ही होती हैं। भाई यहाँ लोग हैं सरकारी, उनको पैसा मिल रहा है बढ़िया, इसीलिए हर कोई सरकारी जॉब एक तरीके से चाहता भी है, ठीक है ना, उनको पता है कि जॉब सिक्योरिटी है, तो कहीं ना कहीं वो मेहनत नहीं दिखती और ये सच बात है, है ना। अब हालांकि बहुत ज़्यादा चीज़ें अलग हो गई हैं और सरकार का काफ़ी प्रेशर है, लेकिन पहले ऐसा होता था। तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ा कारण रहा है, सरकार का काफ़ी कंट्रोल रहा है। 1975 जब इमरजेंसी थी तो doordarshan पे इंदिरा गांधी के प्रोग्राम्स दिखाए जाते थे। अब इंदिरा गांधी को जस्टिफाई किया जाता तो लोगों के बड़े करवाहट मन में बढ़ गई थी। और यही दोस्तों हुआ है, doordarshan स्टेट कंट्रोल्ड है, 68% जो पूरा रेवेन्यू वो सरकार ही देती है। और अगर कुछ भी doordarshan डूबेगा भी, doordarshan 2010 में लगभग डूबने के कगार पे आ गई थी, तो यहाँ पे सरकार ने बचाया था। 2014 में सैम पित्रोदा ने 26 पॉइंट दिए थे कि कैसे doordarshan को रिवाइव किया जाए, इसको पूरी ऑटोनॉमी दी जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो हमको ये समझना पड़ेगा। तो सरकार का हमेशा कंट्रोल रहा है, जो भी सरकार रहेगी उसका doordarshan पे कंट्रोल रहेगा। तो I hope इस, अ, you know इसका आपको जवाब मिल गया होगा कि कौन सा रंग है, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये कि एडवर्टीजमेंट नहीं मिल रहे थे doordarshan को, और क्यों मिले भी क्यों? आप एक बात बताइए कि Study Glows अपना प्रमोशन क्यों doordarshan पे करवाएगा? लोग इसलिए एडवर्टीजमेंट देते हैं क्योंकि वो लोग देखे, लोगों के बीच वो जाए। अब लोगों के बीच वो कब जाएगा? जैसे आईपीएल में होड़ लगी रहती है, आपको 20 सेकंड का एडवर्टीजमेंट चलाना, आपको 30 लाख रुपए देने होंगे, आप समझ सकते हो, क्योंकि आईपीएल हर कोई देख रहा है। अब जब आईपीएल हर कोई देख रहा है तो मेरा प्रोडक्ट भी हर कोई देखेगा और वो बिकेगा, तो ये ऐसे चलता है। अब जब कोई देख ही नहीं रहा है, जब लोग ऑलरेडी आप इनोवेट नहीं कर रहे हो, हालांकि इस समय, अ, काफ़ी चीज़ें चल रही हैं कि इनोवेशन किया जाए, डिजिटल जाएं हम, लेकिन फिर भी दोस्तों उसका कुछ खास असर हमको देखने को मिल नहीं रहा है। तो लोग एडवर्टीजमेंट भी नहीं देंगे और जिसकी वजह से रेवेन्यू ड्रॉप आएगा, आप लॉस में जाओगे, ठीक है ना। और तीसरी वही कि इनोवेशन, कहीं ना कहीं कि आज जो कंपटीशन है, ओटीटी है, सोनी, लगभग हर किसी ने, स्टार प्लस ने, जो स्टार ग्रुप है उसने हॉटस्टार लॉन्च कर दिया, सोनी ने सोनी लिव लॉन्च कर दिया। तो अगर आप देखोगे तो हर चैनल ने, जी, जी ने भी अपना, अ, जो, अ, अ, मतलब जो जी पूरा ग्रुप है उन्होंने भी अपना ओटीटी लॉन्च किया हुआ है, ठीक है। जियो ने जियो सिनेमा लॉन्च कर दिया। तो हर किसी ने अपना ओटीटी लॉन्च किया गया है सिवाय doordarshan के। तो जब आप आज के ज़माने में नहीं चल पाओगे, वो पुराना वाला ज़माना गया, ठीक है, तो कोई फ़र्क इतना खास पड़ेगा नहीं। तो ये बहुत सारे ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से doordarshan कहीं ना कहीं पीछे जा रहा है। पर दोस्तों हमारी यादें जुड़ी हुई हैं, वो लोगो ऐसा बनता था ना, ठीक है ना, कितना बढ़िया लगता था, ऐसा बन के doordarshan आता था, तो यादें हैं हमारी और हम यही चाहेंगे कि doordarshan जो है वो ऐसे आगे बढ़ता रहे, ऐसे तो नहीं मतलब आगे बढ़ता रहे, और रिफॉर्मेशन की तो doordarshan को ज़रूर ज़रूरत है। आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो ये लेक्चर था, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.